तो लाइट लेंसेज का चैप्टर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, paper one, paper two, paper four के इंपॉर्टेंस भी बहुत ज़्यादा है इसमें। तो इसकी हम बेसिक इन्फॉर्मेशन पहले देख रहे हैं इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले। तो देखिए लाइट है क्या, सबसे पहले तो ये बात याद रखिएगा कि लाइट है क्या। Light, light is a, is a transverse wave, light is a transverse wave and electromagnetic in nature. मतलब जो हमने पढ़ा था ना gamma, x ray, ultraviolet, visible, infrared, micro, तो उसमें जो विजिबल लाइट है उसके एक्सपेरिमेंट्स हम लोग अब इसमें देखेंगे। तो light is a transverse wave and electromagnetic wave. Light transverse भी है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक भी है। अच्छा, लाइट के बारे में एक और चीज याद रखिएगा कि light can travel in vacuum, light can travel in vacuum, light can travel in vacuum at the speed of, at the speed of, कितनी स्पीड में ट्रेवल करता है? थ्री मल्टीप्लाई बाय टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ये लाइट की वैक्यूम में स्पीड होती है। अच्छा, light can be represented as a ray और beam. Light can be represented, अच्छा लाइट हम लोग पेपर पे कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं? तो light can be represented as a, as a ray और बीम, या तो बीम के तौर पे रिप्रेजेंट करेंगे या रे के तौर पे रिप्रेजेंट करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल ये लाइट रे है, ठीक है, तो लाइट रे का मतलब ये है कि इस तरफ कोई सोर्स ऑफ लाइट होगी। मतलब यार अब मैं क्या बताऊं, source of light, source of light हमें पता है कोई लैंप है, कोई, कोई रे बॉक्स है यानी लेजर है, ठीक है जी, सन है, एग्जैक्टली सन भी हो सकता है, गुड। तो ये रे ऑफ लाइट है, इसको हम बोलते हैं रे ऑफ लाइट। अच्छा, अगर बहुत सारी रेज कंबाइन हो जाए लाइट की, जैसे कि ये बहुत सारी रेज कंबाइन हो गई हैं, तो combination of rays is basically called beam. Exactly इसको हम बीम बोलेंगे। तो combination of two और मोर रेज two or more rays is called. अच्छा, अब मैं आपकी एक थर्ड क्लास भी ऐड कर रहा हूँ इस वीक से, इंशाल्लाह थर्ड क्लास भी मैं आपकी बता दूंगा ग्रुप पे कब हुआ करेगी। तो हम एक तीसरी क्लास भी ऐड कर रहे हैं और थोड़ा सा आगे जाके शायद चार क्लासें भी ऐड हो जाए। तो थर्ड क्लास में आपकी कंफर्म कर दूंगा कब लूंगा मैं, क्योंकि अब जरूरत पड़ेगी, मिड ईयर भी करीब आ रहा है बच्चों का और सब में। अच्छा, तो combination of two or more rays is called beam. तो ये कुछ बेसिक मैंने मालूमात दी है आपको, आ, किसके बारे में, लाइट के बारे में, ठीक है। अच्छा, हमें लाइट के चैप्टर में बेसिकली एक्सपेरिमेंट्स पढ़ने हैं बहुत सारे। तो इसमें जो पहला हम लोगों का मेगा टॉपिक है, मेजर टॉपिक है, वो है रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट।
सर आप एक सेकंड ऊपर दिखा सकते हैं?
जी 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 बिल्कुल श्योर।
थैंक यू, हो गया।
अच्छा जी, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट बड़ा बेसिक है, मेरे ख्याल से आप लोग सारे ही जानते होंगे इसके बारे में। यार मैं थोड़ा सा डिफरेंट अंदाज से इसमें बात कर सकता हूँ, मगर मैं पहले बेसिक बात इसकी क्लियर कर दूं। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि रिफ्लेक्ट होने के लिए लाइट को, लाइट अगर रिफ्लेक्ट होना चाहती है तो कोई सरफेस ऐसी होनी चाहिए, रिफ्लेक्टिंग सरफेस। हमारे पास कोई ऐसी जगह तो हो जिससे लाइट टकरा के बाउंस बैक करे। तो हमारे पास सबसे पहले होना चाहिए क्या, रिफ्लेक्टिंग सरफेस। रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है प्लेन मिरर। हमारे केस में जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस है वो प्लेन मिरर है। अच्छा, प्लेन मिरर क्या होता है? प्लेन मिरर कॉस्मेटिक मिरर है। प्लेन मिरर क्या होता है? प्लेन मिरर आपका ड्रेसिंग टेबल में इस्तेमाल हुआ वो होता है, जहां खड़े होकर बंदा तैयार हो रहा है ड्रेसिंग टेबल में, और ये वॉशरूम्स में यूज हुआ वो होता है, वॉशरूम्स में इस्तेमाल होता है, और ये जिम में भी यूज होता है। जिम में भी दीवार पे शीशे लगे हुए होते हैं, वो प्लेन मिरर होते हैं। या बाज दफा आप कभी चेंजिंग रूम में जाते हैं किसी कॉस्मेटिक में, कॉस्मेटिक कह रहा हूँ, किसी गारमेंट स्टोर में, तो वहां पर भी ये यूज हुए होते हैं। तो है बड़ा इंपॉर्टेंट, प्लेन मिरर आपकी डेली लाइफ में बहुत जगह यूज होता है। अच्छा, प्लेन मिरर में होता क्या है कि एक साइड रफ होती है, ये रफ साइड है, मतलब और एक साइड होती है सिल्वर पॉलिश्ड, सिल्वर पॉलिश्ड। तो जहाँ से आपको अपनी शक्ल नजर आती है ना, वो साइड सिल्वर पॉलिश होती है, और उसके पीछे अगर कभी देखें तो वो साइड रफ होती है। अच्छा, अब मैंने किया क्या, मैंने यहाँ पे कोई सोर्स ऑफ लाइट अज्यूम की, सपोज ये कोई टॉर्च है या कोई लेजर लाइट है, ठीक है। अच्छा, यहाँ से लाइट मैंने इमिट करवाई और ये लाइट जाके स्ट्राइक कर रही है प्लेन मिरर से। अच्छा, प्लेन मिरर को इसने स्ट्राइक किया तो इस रे को हम बोलते हैं इंसिडेंट रे। मैं बिल्कुल बेसिक टर्म्स पे बात कर रहा हूँ, इंसिडेंट रे। अच्छा, अब आपने क्या किया, अब आपने क्या किया, इंसिडेंट रे जहाँ पे जाके स्ट्राइक कर रही है वहाँ पे आपने एक इमेजिनरी लाइन बना दी और इस इमेजिनरी लाइन को कहते हैं नॉर्मल। अच्छा, नॉर्मल की एक डेफिनेशन है प्रॉपर, तो हम ये कह सकते हैं कि normal is an is an imaginary line which is constructed which is constructed perpendicular to the perpendicular to the surface of reflection. अच्छा जी, अब इंसिडेंट रे कौन है? Ray comes out comes out from light source and hits mirror, और मिरर पे आके स्ट्राइक करे उसको इंसिडेंट रे कहते हैं। ठीक है जी, उसको हम इंसिडेंट रे बोलेंगे। अच्छा, अब आपको साफ नजर आ रहा है कि इंसिडेंट रे और नॉर्मल के दरमियान में एक एंगल बन चुका है। इसको हम बोलते हैं आई एंगल आई। इसके ऊपर आई के ऊपर ऐसे कैप लगा दिया, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। इसका मतलब होता है इंसिडेंट एंगल। इंसिडेंट एंगल क्या होता है? Between, between Incident ray and normal. Normal और इंसिडेंट रे के दरमियान में जो एंगल होता है उसको इंसिडेंट एंगल बोलते हैं। अच्छा, अब होगा क्या, लाइट यहाँ पे, यहाँ पे क्या करेगी, बाउंस बैक करेगी, यानी कि लाइट आपकी टकरा के यहाँ पे ऐसे वापस आ जाएगी। तो ये जो ब्लू वाली रे है, इस रे को हम बोलते हैं रिफ्लेक्टेड रे, रिफ्लेक्टेड रे। अच्छा, अब रिफ्लेक्टेड रे क्या है? Ray bounce back, bounce back from mirror, जो मिरर से बाउंस बैक करे उसको हम रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। अच्छा, angle between, angle between normal, angle between normal and reflected ray, ये कहलाता है आर, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। अच्छा, अब अगर ये एक्सपेरिमेंट रिफ्लेक्शन है तो हमारे पास लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन होते हैं दो। मतलब अगर मैं इस एक्सपेरिमेंट को रिफ्लेक्शन बोल रहा हूं तो मेरे पास दो लॉज होंगे इसके। एक लॉ तो ये है कि इंसिडेंट एंगल और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बराबर होने चाहिए। मतलब अगर ये 30 डिग्रीज है तो ये भी लाजमी 30 डिग्रीज होना चाहिए। और दूसरा लॉ क्या है कि इंसिडेंट रे, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे एक ही पॉइंट पे होना चाहिए। Normal, incident and reflected ray at the same point, at the same point. तो ये मैंने रिफ्लेक्शन का सिर्फ बेसिक आपको आइडिया दिया है। मेरे ख्याल से ज्यादातर स्टूडेंट्स को इसके बारे में पहले इंफॉर्मेशन अच्छी खासी होती है, बट मेरा एक फर्ज था कि मैं शुरू में जो है वो इसको बेसिक आइडिया आपको रिफ्लेक्शन का जरूर दे दूं। तो आप लोग देखिए अगर इसमें कोई क्वेरी है, किसी के कोई मसला है तो, या एटलीस्ट मुझे चैट में जरूर बता देगा। अगर गो हेड है आपकी तरफ से तो ओके जरूर बता दें मुझे।
ठीक है बेटा हिबा। अच्छा बाकी सब भी बता दें मुझे एक एक दफा ना, ताकि थोड़ा अंदाजा रहे मुझे।
सर हमें ड्राइंग करने को भी देते हैं ना ये लोग डिफरेंट
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैंने अभी कहा है, अभी तो ये बिल्कुल बेसिक बात बताई है मैंने। हाँ नहीं, आपने लाइट स्टार्ट कर दिया स्कूल में? अच्छा नहीं स्टार्ट किया। वैसे आप लोग मिड ईयर के बाद पढ़ेंगे ये स्कूल में। अच्छा रिफ्लेक्स उसकी वेव्स की मैंने सारी रिकॉर्डिंग्स आप लोगों को दे दी थी। अभी मैं थर्मल की भी कंपाइल करके ना एक दफा ही डाल देता हूँ सारी ग्रुप पे, तो आप लोगों को हेल्प। अच्छा ये भाई सेव कर लिएगा, ऐसा ना हो आप दो हफ्ते चार हफ्ते बाद देखें तो व्हाट्सएप पे भी डाउनलोड नहीं होती बाद में ना, आप फौरन डाउनलोड करके अपने पास सेव कर लें ये। अच्छा जी, तो आगे बढ़ा रहा हूँ मैं बात को। अच्छा अब जी बेटा,
सर बिफोर जनवरी हमारा कंप्लीट हो जाएगा ना?
जनवरी तक हो जाएगा, जनवरी तक हो जाएगा, जनवरी फरवरी तक हो जाएगा आपका। मा...
मई जून अपेयरिंग है।
हाँ हाँ आपका मार्च में होता है, मार्च में होता है ना मॉक एग्जाम, उससे पहले पहले हो जाएगा। स्कूल में ही मॉक में, मॉक से पहले कंप्लीट होता है। ठीक है। अच्छा अब देखिए थोड़ा सा बात करते हैं हम लोग रे डायग्राम्स की। अच्छा ray diagrams of plane mirror, यार अब इसके लिए जो ना देखें, आप अगर रूलर आपके पास है ना इस वक्त तो बहुत फायदा होगा, मगर अब आइंदा के बाद याद रखिएगा, आज मैं ग्रुप पे लिखना भूल गया था, मगर रूलर के बगैर आपने लाइट लेंसेज की कोई क्लास अटेंड नहीं करनी। रूलर आपके पास मस्ट है, भले पेन से लगा ले लाइनें वो चल जाएंगी, मगर रूलर लाजमी हो। वैसे तो आइडियली रूलर और पेंसिल होना चाहिए आपके पास। अच्छा अब देखिए हो क्या रहा है बेटा, बहुत ध्यान करिएगा इस बात पे ना, बहुत ज्यादा ध्यान दिएगा, थोड़ी सी मुश्किल बात है ये समझने में। मेरे पास बेटा ये प्लेन मिरर है, ठीक है। अच्छा इस प्लेन मिरर से थोड़ा दूर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। प्लेन मिरर से थोड़ा दूर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, ये कोई ऑब्जेक्ट है। अच्छा कितना दूर रखा हुआ है? अगर आप स्केल ड्राइंग बनाएंगे तो आपने पेपर के सेंटर में प्लेन मिरर बनाया और इससे पांच सेंटीमीटर दूर आपने डॉट बना दिया, यानी ऑब्जेक्ट। अच्छा डी ओ का मतलब होता है।
डी ओ का मतलब होता है डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट, ठीक है, distance of object from, from plane mirror. अच्छा, मैं लिखता हर चीज हूँ इसके ऊपर ताकि आपको बाद में रिकॉल करने में आसानी हो। अच्छा, अब यहाँ पर है आई पोजीशन, ऐसे ही आप अंदाजे से बना दें कि यहाँ पे आई पोजीशन, मतलब यहाँ से कोई बंदा इस ऑब्जेक्ट को देख रहा है शीशे में, तो आपको क्या लगता है कि मुझे रिफ्लेक्शन का डायग्राम कैसे बनाना चाहिए? क्या करूं रिफ्लेक्शन का डायग्राम?
ऑब्जेक्ट से रे टकराएगी प्लेन में मिरर को और प्लेन मिरर से फिर वो आई पोजीशन पर चल जाएगी
ऐसे ऐसे बनाऊं बेटा?
शायद।
अच्छा, अगर मैंने इतना खुला छोड़ दिया तो बच्चा कहेगा अच्छा सर आप ऐसे बना रहे हैं ना, तो मैं तो फिर ऐसे बनाऊंगा यूं। अच्छा, कोई कहेगा नहीं सर मैं तो ना थोड़ा सा ऊपर से हिट करवाऊंगा यहां से ना, यूं। मतलब यूनिफॉर्म डायग्राम नहीं बनेगी अगर मैंने सबके लिए ओपन छोड़ दिया ना इस सवाल को, सबकी डायग्राम ओपन नहीं, मतलब ऐसे नहीं बनेगी, मतलब एक जैसी। तो इसके लिए कुछ रूल
प्रोबेबली प्लेन मिरर के सेंटर में।
उसके नहीं, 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 सेंटर में भी नहीं, इसके लिए डिफरेंट प्रिंसिपल इस्तेमाल होगा। और वो डिफरेंट प्रिंसिपल ये है कि आप प्लेन मिरर के बैक साइड पे, आप प्लेन मिरर के बैक साइड पे इमेज बनाएंगे। यहाँ पे ये बनाई आपने इमेज। तो रे डायग्राम का प्रिंसिपल नंबर वन ये है, make image, make image for reference. अच्छा, ये सिर्फ रेफरेंस के लिए है, शीशे के पीछे कोई इमेज बनती नहीं है, शीशे के पीछे होती है दीवार। Make image for reference at the, at the back of mirror. पहला तो स्टेप यही हो गया। और इस तरह से बनाना है सच दैट के डी आई और डी ओ बराबर हो जाए। मतलब डी आई का मतलब क्या हो गया भाई, ये, ये क्या है, ये है डी आई और ये भी पांच सेंटीमीटर होना चाहिए।
Distance of the image.
Distance of the image from the mirror. D I का मतलब है distance of the image from, from mirror.
अच्छा जब आप ये कर चुके हैं, आपने इमेज को पीछे मार्क कर दिया, अब जब आपने ये कर दिया है तो अब आपने करना है, इसमें नेक्स्ट काम ये करना है कि आपने रूलर से, बेटा मैं बार बार बोल रहा हूँ रूलर से, हाथ से मत करिएगा, रूलर से करिएगा। अब आपने रूलर से क्या करना है, आपने इसकी इमेज से, आपने इसकी इमेज से आई के टॉप पे एक रे छोड़ दी रूलर से बना के। बेटा आई आई रिपीट अगेन, रूलर से बना के। किससे बनाया? रूलर से। आपने इमेज के, आपने इमेज से लेके, आपने इमेज से लेके, अच्छा इसमें बहुत ड्राइंग वर्क होता है तो थोड़ा सा मैं स्लो स्लो बनाऊंगा ताकि, अच्छा अब आपने यहां से इमेज से लेके आपने आई के टॉप पे एक रे छोड़ दी, ठीक है, एक रे छोड़ दिया आपने, ठीक है। अच्छा अब दूसरा काम क्या करना है आपने, आपने इमेज से लेके, आपने इमेज से लेके आई के बॉटम पे एक रे छोड़ दी इधर। अच्छा बच्चा कहता है सर आपने टॉप और बॉटम पे क्यों छोड़ी है, और भी तो रेज होंगी। तो बेटा इसके दरमियान में और भी बहुत रेज आ रही होती है, मगर हम सिर्फ मेन मेन दो बना लेते हैं, एक टॉप पे और एक बॉटम पे। अच्छा फिर क्या करेंगे? अच्छा अब आपने दूसरा स्टेप क्या किया है, दूसरा स्टेप आपने किया मेक एटलीस्ट, मतलब कम से कम at least two rays from image to the eye, eye की तरफ दो रेस बना दे एटलीस्ट। अच्छा जब आप ये बना चुके हैं उसके बाद एक काम और करें आप, उसके बाद अब आप इनको सामने से कनेक्ट कर दें। जब आप इनको सामने से कनेक्शन देंगे, जब आपने इनको सामने से कनेक्ट किया, ये भी रूलर से होगा। जैसे ही आप इनको सामने से कनेक्ट करेंगे, देखें भाई ये बन गई आपकी रिफ्लेक्शन की डायग्राम।
तो फिर आप थर्ड स्टेप में क्या करेंगे? कनेक्ट रेज फ्रॉम ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट से इन रेज को कनेक्ट कर दें। तो अब देखें हुआ क्या, इस प्रोसीजर को करने के बाद तकरीबन हर बच्चे की डायग्राम ऑलमोस्ट एक जैसी होगी। अच्छा, ऑलमोस्ट एक जैसी इसलिए मैं बोल रहा हूं क्योंकि हो सकता है कि कोई आए के थोड़ा ज्यादा टॉप पे छोड़ दे रहे, कोई थोड़ा सा ज्यादा बॉटम पे रिलीज कर दे, बट ऑलमोस्ट सबकी डायग्राम एक जैसी बनेगी इससे। तो सबसे पहले तो आप रेफरेंस के तौर पे इमेज को बैक साइड पे ले गए और आपने एक रे आई के टॉप पे रिलीज की, एक आई के बॉटम पे रिलीज की और फिर इनको सामने से कनेक्ट कर दिया। अच्छा, अब ज्यादातर बच्चे का सवाल होता है मुझसे कि सर वाई ओनली वन रे? तो भाई मैं उसको अक्सर ये कहता हूं कि अगर आप एक रे बनाना नहीं चाह रहे, आपके पास बहुत ही कोई फारिग टाइम है, बहुत टाइम है, अगर आप कह रहे नहीं सर एक रे नहीं यार बहुत सारी बनानी है, तो यार मेरी तरफ से आपको छूट है, आप बनाएं, मगर दो रेस से आपके मार्क्स पूरे मिलेंगे भाई आपको। अगर उसके बाद आप ये कहते हैं कि आपके पास बहुत टाइम है तो आप फिर बनाएं इसके अंदर जितनी रेस बना सकते हैं। जैसे डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट हमने रखा था कितना, पांच सेंटीमीटर। फिर हमने क्या किया, इसी के बैक साइड पे इसकी इमेज मार्क की और इमेज का डिस्टेंस भी हमने पांच सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा, अब जो ये कहते हैं कि यार सर एक रे क्यों बना, दो रे क्यों बना रहे, ज्यादा क्यों नहीं बना रहे, तो अब उनके लिए मैं अर्ज कर रहा हूं इधर कि भाई असल में इमेज से इनफाइनाइट रेज निकल रही होती है, बहुत सारी। एक समझे यहाँ चली गई आई के टॉप पे। अच्छा, अगर किसी को एक से सब्र नहीं आ रहा तो वो चले भाई दूसरी भी बना ले, ये तो कंपलसरी है। और अगर कोई कहता है नहीं सर मैं और भी बनाना चाह रहा हूं, तो मेरी तरफ से आपको इजाजत है, आप बनाएं, मगर इससे आपके मार्क्स पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप सिर्फ और सिर्फ अपना टाइम वेस्ट करेंगे। ये ले तीन बना ली, और अगर कोई इसके बाद भी कहता है नहीं यार और बनानी है तो फिर और बना ले, मुझे मसला नहीं है उससे। इनफाइनाइट रेज निकल रही होती है एक ऑब्जेक्ट से, ये लो एक और बना ली। अच्छा, फिर भी अगर कोई कहता है, मैं कहता हूँ भाई और बना लो, ऐसी तो आप हजार रेस बना लो, मेरे मेरी, मेरी वाला से आप और बनाओ, ये देखो ये लो और आ गई, पांच हो गई ना, आप बना ले, पांच सौ बना ले आप। जी जी बिल्कुल करता हूँ। अच्छा, अब आपने क्या किया, अब आपने इनको सामने से कनेक्ट किया, एक, दो। देख रहे हैं, मैं तो सॉफ्टवेयर पे बना रहा हूँ, फिर भी मुझे कितना टाइम लग रहा है, आप हाथ से बनाएँगे तो आपको कितना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इसका मतलब है कि ये ज़्यादा रेस बनाने से कोई मार्क्स पे फ़र्क नहीं पड़ता। आपके पास एक इमेज से इतनी सारी रेस निकल रही होती है कि आप सारी तो बना ही नहीं सकते। अभी मैंने पाँच बनाई है, असल में पाँच करोड़, पता नहीं इनफाइनाइट रेस निकल रही होती है। तो आप फिर कनेक्ट करते रहे इनको सामने से। ये नहीं भाई। ये जब बनाएँगे, जब आप फारिग बैठे हुए ना मतलब घर पे प्रैक्टिस कर रहे हैं, उस वक्त आप बना लें। मगर पेपर के अंदर हमारे पास एक लिमिटेड टाइम होता है, हमें उसके अंदर सब कुछ करना है। फोर्थ स्टेप कुछ भी नहीं है, बस थर्ड है। अच्छा ये देखें, ये बन गए आपके पाँच रेस से। तो भाई पाँच से बनाना चाहे आप, पाँच से बना ले। मगर मैं कहता हूँ भाई दो से काम हो रहा है तो आगे की ज़रूरत है ही नहीं, मार्क्स पूरे मिलते हैं। अच्छा make at least two rays from the image to the eye connect ray from the object ठीक है दैट्स इट जब आपने कनेक्ट कर दिया इन रेस को सामने से तो आपका रे डायग्राम कंप्लीट हो गया स्टेप फाइनल है। ठीक है जी, ये आप ले लें इसकी अनाया आप तस्वीर ले लें, आपको लेनी है तो उसकी पिक्चर
ले ली थैंक यू.
अच्छा अब जो प्लेन मिरर में इमेज बनती है, ये जो प्लेन मिरर में इमेज बनती है, इसकी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं। इस इमेज की कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है। मतलब कोई प्रॉपर्टीज़ है इसकी, ठीक है? सबसे पहली बात, ये सेम साइज़ होती है। मतलब अगर आप शीशे के सामने खड़े हुए हैं तो आपको अपना फेस उतना ही बड़ा नज़र आएगा जितने बड़े आप खुद हैं। तो सेम साइज़ एज ऑब्जेक्ट जैसे कैमरे में तस्वीर लो तो बंदा बड़ा होता है, तस्वीर छोटी सी आती है छह इंच की स्क्रीन पर। तो उस, उसको हम कहते हैं डिमिनिश इमेज मगर प्लेन मिरर में सेम साइज़ बनती है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात डिस्टेंस ऑफ़ ऑब्जेक्ट और डिस्टेंस ऑफ़ इमेज हमेशा बराबर होता है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात इमेज आपकी लेटरली इन्वर्टेड होती है। प्लेन मिरर में जो इमेज बनती है वो लेटरली इन्वर्टेड होती है। लेटरली इन्वर्टेड का एग्जांपल ये है कि अगर आप P को प्लेन मिरर में देखेंगे तो वो नाइन नज़र आएगा और अगर आप C को देखेंगे तो वो ऐसे नज़र आएगा। आप B को देखेंगे प्लेन मिरर में तो वो ऐसे नज़र आएगा, यानी कि object left to right rotate हो जाता है, ऐसे।
ऐसे। अच्छा, ये इमेज जो आपकी बनती है प्लेन मिरर में वो वर्चुअल है, वर्चुअल है और इरेक्ट है। अच्छा, वर्चुअल का मतलब क्या होता है, वर्चुअल इमेज का मतलब क्या होता है? वर्चुअल इमेज स्क्रीन पे कैप्चर नहीं हो सकती, can not capture on screen. और इरेक्ट का मतलब होता है कि अगर एक बंदा शीशे के सामने खड़ा हुआ है तो इसका हेड हेड की जगह पे नजर आएगा और टॉप बॉटम बॉटम की जगह पे नजर आएगा। अच्छा, बाज दफा इमेजेस इन्वर्टेड भी होती हैं, वो हम आगे जाके पढ़ेंगे। जैसे ये ऑब्जेक्ट है और इसकी इमेज उल्टी बन रही है, ये इन्वर्टेड इमेज कहलाती है। मगर प्लेन मिरर में इमेज इन्वर्टेड नहीं होती बल्कि इरेक्ट होती है, सीधी इमेज। अच्छा, अब स्क्रीन पे कैप्चर नहीं हो सकती ये इमेज, इसका क्या मतलब है भाई? अगर कोई बंदा प्लेन मिरर में अपने आप को देख रहा है, ये प्लेन मिरर है और एक बंदा अपनी शक्ल देख रहा है प्लेन मिरर में। अच्छा, अगर मैं बंदे में और प्लेन मिरर के दरमियान में कोई चार्ट पेपर रख दूं, आपको क्या लग रहा है? अगर आप बंदे में और प्लेन मिरर के दरमियान में कोई चार्ट पेपर रख दें तो क्या इसकी इमेज चार्ट पेपर पे नजर आएगी? सोच के बताइएगा जरा। जी
नहीं सर, क्योंकि वो चार्ट पेपर रिफ्लेक्ट कर देगी।
हाँ जी, चार्ट पेपर पे उसको कोई इमेज नजर नहीं आएगी अपनी। मगर अगर मेरे पास ये दीवार है, कोई वॉल है, दीवार है ना, स्कूल की कोई दीवार है, और यहाँ पे लगा हुआ है प्रोजेक्टर, तो अगर मैं इसके दरमियान में कोई चार्ट पेपर लेके आऊंगा, प्रोजेक्टर और वॉल के दरमियान में कोई चार्ट पेपर लेके आऊंगा, तो क्या चार्ट पेपर पे इमेज कैप्चर हो जाएगी प्रोजेक्टर की? कभी टीचर क्लास में पढ़ा रहा होता है प्रोजेक्टर पे, तो क्या टीचर जब बीच में आ जाता है बोर्ड के और प्रोजेक्टर के, तो क्या उसकी बॉडी पे इमेज कैप्चर होने लग जाती है? देखा आपने कभी बॉडी पे कैप्चर हो रही होती है, स्लाइड पढ़ रहा है और अगर प्रोजेक्टर के सामने आ गया टीचर तो इमेज उसकी बॉडी पे कैप्चर होने लग जाती है।
यस।
तो इसका मतलब ये है कि प्रोजेक्टर की इमेज जो है ना, ये कैप्चरेबल है।
कैप्चरेबल है।
ये रियल होती है।
ये रियल होती है, हम आगे जाके इसको पढ़ेंगे, कैप्चरेबल इमेज है। और कैप्चरेबल इमेज रियल कहलाती है। और जो नॉन कैप्चरेबल होती है उसको हम लोग वर्चुअल बोलते हैं। अच्छा, वर्चुअल का मतलब ये वो नहीं है, वो वाला वर्चुअल नहीं है, वर्चुअल रियलिटी वाला वर्चुअल। बच्चा सोच रहा होता है शायद ये वो वाला वर्चुअल है। कौन सा? जैसे वो नहीं कहते वर्चुअल क्लासेस, जैसे अभी हमारी चल रही है। तो वर्चुअल का मतलब तो होता है झूठ, फेक, नॉट रियल। मगर ये इस मीनिंग में नहीं होता कि प्लेन मिरर में जो इमेज बनती है वो कोई झूठी इमेज होती है, गलत होती है। भाई वो होती इमेज है, मगर वो वर्चुअल है। अब वर्चुअल का मतलब ये कि वो स्क्रीन पे कैप्चर नहीं हो सकती। अगर आप अपने और प्लेन मिरर के दरमियान में चार्ट पेपर ले आएँगे तो चार्ट पेपर पर कोई इमेज नजर नहीं आएगी। जबकि आप प्रोजेक्टर और वॉल के दरमियान में लेकर आएँगे अगर चार्ट पेपर, तो आपकी प्रोजेक्टर की इमेज वॉल पेपर, उस पर चार्ट पेपर पे कैप्चर हो जाएगी। अच्छा, इनफैक्ट आप प्रोजेक्टर के सामने खुद खड़े हो जाए तो आपके ऊपर कैप्चर होने लगी। अक्सर देखा होगा आपने कि टीचर जब पढ़ाते पढ़ाते प्रोजेक्टर के सामने आ जाता है तो उसकी बॉडी के ऊपर, उसके कपड़ों के ऊपर इमेज कैप्चर होने लग जाती है पूरी। इसका मतलब ऐसी इमेज जो कैप्चरेबल होती है उसको हम रियल इमेज बोलते हैं, और ऐसी इमेज जो कैप्चरेबल नहीं होती उसको हम लोग वर्चुअल इमेज बोलते हैं। अच्छा, वर्चुअल इमेज की एक और पहचान बता रहा हूं। आंखों पे आके लाइट रेज एक पॉइंट पे मिल रही है या डाइवर्ज हो रही है, फैल रही है या एक पॉइंट पे मीट हो रही है, ये बताएं। लाइट रेज जो आ रही है, रिफ्लेक्टेड लाइट रेज जो है वो वो एक जगह फोकस हो रही है या स्प्रेड हो रही है? आई पोजीशन पे देखें यहाँ पे क्या हो रहा है, ये मैंने सर्किल किया है। Light rays
स्प्रेड हो।
after after reflection
स्प्रेड हो रही है।
spread हो रही है, स्प्रेड्स, स्प्रेडिंग। तो वर्चुअल इमेज के केस में एक तो स्क्रीन पे कैप्चर नहीं हो सकता, और दूसरा वर्चुअल इमेज के केस में virtual image light rays, light rays do not converge, light rays converge नहीं होती है एक पॉइंट से, एक पॉइंट पे मीट नहीं करती, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको लेटेस्ट अपने एक पास पेपर थे उनके आपको फाइल्स भेजी है, तो वो अपडेटेड है। अपडेटेड का मतलब है कि उसमें क्वेश्चंस भी, नंबर ऑफ क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा है, तो हम लोग उससे फॉलो किया करेंगे आगे से। वो थोड़ी अपडेटेड है फाइल, मतलब अभी रिसेंटली बनाई है उसको, तो उसको मैं ओपन कर रहा हूँ उसके पेपर वन को।
रिफ्लेक्शन का टॉपिक ऑलमोस्ट एंड हो गया है, मगर अभी इसके कुछ क्वेश्चंस वगैरह देखेंगे तो आपको मजीद बात समझ आ जाएगी।
सर ये लाइट के चैप्टर में केसेस वगैरह हट गए क्या?
केसेस वगैरह कौन से?
जैसे अगर ऑब्जेक्ट को इतने डिस्टेंस पर रखें फोकल पॉइंट वगैरह।
नहीं नहीं बेटा, वो लेंसेज में आएगा, वो हटा नहीं है, अभी तो हम वहाँ पहुँचे ही नहीं है। अभी तो हम पहुँचे ही नहीं है वहाँ पे। वो वो इंक्लूडेड है भाई आपके सिलेबस में, क्यों हटेंगे इतनी? मतलब चीजें इन्होंने हटाई कम है, लगाई ज्यादा है भाई। ऐसा नहीं है कि चीजें ज्यादा हट गई हैं, ज्यादातर चीजें इन्होंने और ऐड की हैं इसमें। अभी लेंसेज हमने पढ़ा कोई है, लेंसेज तो अभी बाकी है। चलें let's talk about some questions of reflection of light. पहले सवाल का आप क्या जवाब देंगे भाई, आप लोग देखें पहले सवाल का क्या जवाब होगा।
डी।
बेटा प्लेन मिरर में इमेज कैसी बनती है? बी बोल रही है, डी बोल रही है?
डी वर्चुअल बनती है।
हम्म ठीक है, वर्चुअल होती है, अपराइट होती है और सेम साइज होती है। अच्छा, अपराइट का मतलब क्या होता है? इरेक्ट और अपराइट का मतलब एक ही चीज है। इरेक्ट बोल दें या अपराइट बोल दें, एक ही बात है। मतलब ये बंदा है और ये बंदे की इमेज है, तो हेड हेड की जगह पे होता है, टॉप टॉप की जगह पे होता है और बॉटम बॉटम की जगह पे होता है। इसको हम कहते हैं अपराइट या इरेक्ट इमेज। अच्छा, आप लोग कॉल रिकनेक्ट कर लें, खत्म होने वाला है टाइम, जल्दी से रिकनेक्ट।